हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। I am also very fine. दोस्तों, आज मैं आप सबके साथ एक और रेसिपी शेयर करना चाहती हूँ। वो रेसिपी फैंसी तो नहीं है दोस्तों, बहुत ही ऑथेंटिक इंडियन और सिंपल रेसिपी है, लेकिन वो रेसिपी बहुत ही हेल्दी एंड डिलीशियस है और आई होप आप सबको पसंद आएगी। वो रेसिपी मेरी प्रिपेयर्ड है और मैं आपको प्रिपेयर्ड रेसिपी ही शो करके और आपको फटाफट क्विकली उसका उसका पूरा प्रोसीजर बता दूँगी। ये देखिए दोस्तों, पहले मैं आपको वो रेसिपी दिखा देती हूँ। उस रेसिपी का नाम है दोस्तों खट्टा मीठा sitafal ka saag। ये देखिए दोस्तों, ये रेसिपी बहुत जल्दी बन जाती है और मैं क्विकली आपको इसका मेथड फटाफट बता देती हूँ। दोस्तों, सबसे पहले सीताफल को, चाहे वो कच्चा हो या पका हो, कच्चा होगा तो आप उसके सीड्स भी साथ में खा सकते हैं, कच्चे का ये फायदा है। कच्चा हो या पका हो, उसे अच्छी तरह से धो के छील के काट लीजिए, थोड़े से बड़े टुकड़े भी काट सकते हैं आप। उसके बाद कढ़ाई में तेल में आप सरसों, ज़ीरा थोड़ा सा और थोड़ी सी अजवाइन और थोड़े से मेथरे सीड्स, थोड़े से कलौंजी सीड्स, थोड़ी सी सौंफ के सीड्स और थोड़ा सा हींग पाउडर, ये सब डाल के थोड़े से तड़का लीजिए। और उसके बाद दोस्तों उसमें कटे हुए टमाटर, बारीक कटे हुए टमाटर, अदरक और एक हरी मिर्च, ये सब काट कर तेल में डाल दीजिए और उसे थोड़ा सा ही भूनना है दोस्तों, ज़्यादा नहीं भूनना, थोड़ा सा सौटे करके उसमें कटे हुए पीसेस सीताफल के डाल दीजिए और उसमें थोड़ी सी शक्कर या चीनी ऐड कर दीजिए। शक्कर या चीनी दोस्तों मैंने आधा किलो में दो चम्मच शक्कर ऐड की है। आप अपना जितना भी जैसा भी आपका फ्लेवर हो, टेस्ट हो, आप उसके अनुसार ऐड कर सकते हैं। दो चम्मच मैंने शक्कर ऐड की उसमें और उसके बाद अपने स्वाद अनुसार मसाले जो भी दोस्तों होते हैं, नमक, मिर्च, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और चाहे तो आप थोड़ा सा चाट मसाला भी डाल सकते हैं, नहीं तो खट्टे के लिए चाट मसाले के साथ साथ बाद में रेसिपी जब रेडी हो जाएगी तो उसमें नींबू ऐड कर सकते हैं। और अगर नींबू ऐड ना करना चाहें तो आप इसमें कच्चा आम भी ऐड कर सकते हैं। कच्चा आम दोस्तों इसी समय ही जब रेसिपी स्टार्ट होती है तड़का लगना, कच्चा आम कद्दूकस कर, करके हम तभी डालते हैं। थोड़ा सा उसमें कच्चा आम कद्दूकस करके आप डाल दीजिए और उसे फिर स्टर करके आप उसे आ, पकने के लिए उसे कवर कर दीजिए और बीच-बीच में चलाते रहिए दोस्तों। और जब दोस्तों आपका 20 मिनट के अंदर अंदर ये सब्जी पक के तैयार हो जाएगी, उसके बाद उसे दोस्तों आप अच्छी तरह से मैश करने वाले मैशर से अच्छी तरह से मैश कर लीजिए। और उसमें अगर आपने कच्चा आम नहीं डाला तो आप पकने के बाद, अब कंप्लीटली पकने के बाद गैस बंद करके आप उसमें नींबू नींबू का रस थोड़ा सा और थोड़ा सा ऊपर से हरा धनिया ऐड कर दीजिए। और दोस्तों, ये तैयार हो गई आपकी बढ़िया रेसिपी, खट्टा मीठा सीताफल का हेल्दी साग। आइए मैं फिर से दिखा देती हूँ। Thank you very much दोस्तों, अपना ध्यान रखिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।